Hello everyone, welcome to my channel Being Pharmacist. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे about the review article. Very interesting topic, very much needed topic. बहुत रिक्वेस्ट था इस टॉपिक के बारे में कि research article and review article, इन दोनों में वीडियो बनाना स्टार्ट कीजिए। तो एक वीडियो में इनके बारे में बताना is not possible, इसीलिए थोड़ा सीरीज टाइप का करके पहले review article के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं आज के इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेंगे रिसर्च आर्टिकल के बारे में। उसके बाद दोनों में डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग कि review article and research article में डिफरेंस क्या है। एंड नेक्स्ट दो वीडियो बनाएंगे, एक तो रिसर्च आर्टिकल लिखते कैसे है और review article लिखते कैसे है। आज का इस वीडियो बस एक ओवरऑल व्यू देंगे हम लोग, टच करेंगे कि कैसे क्या करना है पूरा। पहले तो ये होता क्या है, review article होता क्या है, कौन कौन लोग इसको बना सकते हैं, कैसे बनाते हैं, कैसे हम लोग कौन कौन से जर्नल सिलेक्ट करेंगे, कैसे टॉपिक चूज करेंगे। एंड एक्चुअली यहाँ पे कॉपी पेस्ट का कुछ सीन था, आप सबका क्वेश्चन आ रहा था कि क्या हम लोग अगर कॉपी करेंगे कहीं कहीं से कुछ इन्फॉर्मेशन तो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आता है कि नहीं। तो इन सारे को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले review article क्या है ये जान लेते हैं। तो review article, इसका अगर हम लोग पूरा नाम दें कि रिव्यू एन आर्टिकल, रिव्यू का मतलब होता है किसी भी एक चीज़ जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है उसको हम लोग रिव्यू दे रहे हैं, मतलब यहाँ पे हम लोग इसका एक पर्सनल ओपिनियन दे रहे हैं, इसको हम लोग करेंगे रिव्यू, ठीक है। And article is something which is in description, कुछ एक डिस्क्रिप्टिव फॉर्मेट में कुछ प्रेजेंट है, कुछ टॉपिक, कुछ भी एक मैटर, उसको हम लोग एक आर्टिकल बोलेंगे, ठीक है। मतलब किसी भी एक लॉ, किसी भी एक प्रिंसिपल, किसी भी एक कोई एक चीज़ जो एक डिस्क्रिप्टिव फॉर्मेट में रिटर्न है, रिटर्न फॉर्मेट में नोटेड है एंड एग्जिस्ट करता है, उसको हम लोग कहेंगे article. So that is called actually review article, जहां पे कुछ एक पर्टिकुलर टॉपिक और कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स ऑलरेडी प्रेजेंट करता है, ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है इन यूनिवर्स, एंड उसके ऊपर हम अपना ओपिनियन देंगे, उसके ऊपर हम लोग एक रिव्यू करेंगे, एक रीटच करेंगे, ठीक है। कुछ नया इंटरेस्टिंग हम लोग वहाँ पे ढूंढेंगे एंड उसको हम लोग दिखाएंगे, ना कि पूरा कॉपी पेस्ट करेंगे एक ही जगह से, बिल्कुल ऐसा नहीं है। हम लोग एक पर्टिकुलर टॉपिक हम लोगों के लिए चूज करेंगे रिव्यू के लिए, जिसके ऊपर हम लोग रिव्यू करेंगे एंड उसका जो डेटा है, उसके लिए जो डेटाज है वो हम लोग डिफरेंट जगह से कलेक्ट करेंगे, not from any single website और single place, right. And different place से वो कलेक्ट करके हम लोग उसको एक ही जगह पे अपना एक ही आर्टिकल में उसको लिखेंगे पूरा, और व्हाटएवर हम लोग उसको डिस्क्रिप्ट करेंगे, फिर वहाँ पे आप अपना एब्स्ट्रैक्ट देंगे, रिव्यू देंगे। That's actually called as a review article. थोड़ा और डिटेल में जानेंगे इसको। सबसे पहले टेक एन एग्जाम्पल, कुछ भी एक topic, suppose anti cancer drug, anti cancer drug this is a topic. तो हम लोग एंटी कैंसर ड्रग गूगल पर सर्च करेंगे तो बहुत कुछ हमारे पास आ जाएगा। So review article is not like कि हम लोग एंटी कैंसर ड्रग ही हमारा टॉपिक कर देंगे एंड कोई भी एक उठा के वहां पे हम लोग पेस्ट कर देंगे, बिल्कुल ऐसा नहीं है। हम लोगों को टॉपिक खुद से चूज करना पड़ेगा। हम लोग एंटी कैंसर ड्रग ऐसा नहीं टॉपिक चूज करेंगे, हम लोग करेंगे कोई एक स्पेसिफिक ड्रग या फिर कोई एक स्पेसिफिकली एक मेडिसिन जो, या फिर कोई एक medicine system like nano medicine, radioactive isotopes, इनका जो यूज़ है इन एंटी कैंसर और इन कैंसर, इसके ऊपर हम लोग रिव्यू कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग के लिए बहुत सारा डेटाज यहाँ पे कलेक्ट हो गया कि हम लोग रिव्यू कर रहे हैं रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स के यूज़ इन कैंसर और व्हाटएवर। तो ये हो गया हमारा पहले topic choose. This is a very interesting topic. अभी इस टॉपिक में हम लोग आर्टिकल पब्लिश करेंगे, तो आर्टिकल पब्लिश करने के लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो थिंग है वो है डेटा। हम लोग को डेटा चाहिए, बहुत सारा डेटा चाहिए फ्रॉम डिफरेंट जगह, ठीक है, from different website, from different genuine website, from some journals, from review article, research article, अलग अलग review article, अलग अलग रिसर्च आर्टिकल से हम लोग हेल्प लेंगे। एंड हमारा जो टॉपिक है वो खुद का टॉपिक होना चाहिए। टॉपिक हम लोग कॉपी पेस्ट नहीं करेंगे, topic should be ours, ठीक है। टॉपिक खुद का होना चाहिए एंड टॉपिक कुछ इंटरेस्टिंग होना चाहिए, टॉपिक कुछ न्यू होना चाहिए। एंड उस न्यू टॉपिक पे हम लोग जितने भी रिसर्च आर्टिकल है, review article है, बुक्स है, जर्नल्स है, उन सारे जगह से जितना डेटाज होंगे कलेक्ट करेंगे एंड वहाँ पे हम लोग यहाँ पे पेस्ट करेंगे। पेस्ट करेंगे मतलब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे उसको और पेस्ट भी कर सकते हैं, it's not a big deal, हम लोग पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन हूबहू एक ही चीज़ कहीं से उठा के नहीं। कमिंग टू the point कि कौन कौन से लोग ये कर सकते हैं, कौन कौन से स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं या फिर रिव्यू कर सकते हैं। सबसे पहले ये हमारे सिलेबस में ऑलरेडी प्रेजेंट है। अगर आप लोग बैचलर इन फार्मेसी पढ़ रहे हो तो लास्ट सेमेस्टर जो होता है हमारा एट्थ सेमेस्टर या फिर कहीं कहीं पे सेवन्थ सेमेस्टर में भी हो जाते हैं। तो सेवन्थ एंड एट्थ सेमेस्टर में आप लोगों को एक review article करना होता है नॉर्मली, जिसको हम लोग प्रोजेक्ट वर्क बोलते हैं। प्रोजेक्ट वर्क हमारा एट्थ सेमेस्टर पे है नॉर्मली। तो हम लोग यहाँ पे एक review article करना होता है, क्योंकि रिसर्च आर्टिकल हम लोग के लिए नहीं है टिल बी फार्म, ये एम फार्म में है ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो review article करना होता है कि मैंडेटरी है, पता नहीं सब लोग करते हैं नहीं, लेकिन मैंडेटरी है। एंड यहाँ पे आपको एक review article प्लेस करना होगा। एंड review article किसी किसी कॉलेज डिफरेंट जर्नल से पब्लिश कराते हैं as depended on your topic, ठीक है। बहुत सारे जर्नल्स है इंडिया में एंड इंटरनेशनल, ठीक है। किसी किसी इंस्टीट्यूट ऐसा भी है जो खुद के इंस्टीट्यूट्स के नाम के पैम्पलेट्स पे वो पब्लिश करते हैं, डिपेंड करता है इंस्टीट्यूट के ऊपर, ठीक है। जैसे कि मेरा जो जर्नल पब्लिश हुआ था या फिर review article, वो एट्थ सेमेस्टर वाला जो था वो World Journal of Advance Health Care and Science, मेरा जो जर्नल था यहाँ से पब्लिश हुआ था। किसी किसी का इंटरनेशनल जर्नल्स होता है, किसी किसी का नेशनल जर्नल्स होता है, डिपेंड करता है स्टूडेंट के ऊपर कि वो उसका टॉपिक क्या है। आपका जो भी टॉपिक होगा उस टॉपिक से रिलेट रिलेवेंट जो भी जर्नल होगा वहीं से आपका review article पब्लिश होगा, ऑल्सो रिसर्च आर्टिकल भी वहीं से पब्लिश होगा, ठीक है। Now generally B pharm में अगर आप लोग हो तो you are most welcome. एक तो है ही आपका, it doesn't matter कि आपका किसी भी सेमेस्टर होना चाहिए, कोई मैटर नहीं है ऐसा। आप लोग फर्स्ट सेमेस्टर में हो तो बी फार्म के students are always welcome for review article. आप लोग review article कर सकते हो बी फार्म से ही। M pharm students are most welcome, ठीक है, मोस्ट मोस्ट welcome, क्योंकि वो रिसर्च आर्टिकल वैसे भी करते हैं, एक रिसर्च आर्टिकल उनका रहता है इन the syllabus, उसको छोड़ के भी अगर आप चाहो तो खुद के लिए कर सकते हो review article. जितना हो सके review article आप लोग कर सकते हो, क्योंकि it's most एक ब्यूटीफुल थिंग है review article, क्योंकि एक चीज़ के बारे में आप लोग बहुत डिटेल में जाना होता है review article लिखने के लिए। ऐसा नहीं कि कॉपी पेस्ट कर दिया बस। हमारा जो टॉपिक होता है, खुद का जो टॉपिक होता है वो यूनिक है, वो कॉपी पेस्ट नहीं है। तो उस टॉपिक के लिए हम लोगों को उस टॉपिक के सब टॉपिक्स बहुत सारे होंगे, उन सारे सब टॉपिक्स को हम लोगों को खुद से रीड करना होता है, लिखना होता है, कलेक्ट करना होता है डेटाज को and whatever diagrams etcetera. फिर जाके हम लोग खुद का जो हमारा आर्टिकल है वो लिख सकते हैं, which is a very good thing, क्योंकि हम लोग बहुत सारे कुछ रिसर्च कर रहे हैं यहीं पे। अभी the process, कैसे हम लोग रिसर्च review article पब्लिश करेंगे। सबसे पहले तो चूज़ कर लीजिए आपको किसी टीचर के थ्रू ये करना है, कोई प्रोफेसर के थ्रू, या फिर आपको खुद से करना है। क्योंकि as a B pharm student I think खुद से करना थोड़ा सा टफ है। अगर आप कॉन्फिडेंट हो, आपको सब कुछ पता है तो that is okay, that is fine. But अगर आपको नहीं पता है तो टॉक टू एनी टीचर या प्रोफेसर, उनसे बात कीजिए, जो भी रेस्पेक्टिव आपका डिपार्टमेंट है, जिस सब्जेक्ट से या फिर जिस टॉपिक से आप लोग करना चाहते हो उस सब्जेक्ट के पर्टिकुलर जो टीचर है उनसे बात कीजिए कि I want to publish my research review article. So they will help you, they will help you out. वो आपको रिव्यू आपका वो आपको पहले तो आपको अपना टॉपिक चूज़ करना होगा। कहीं कहीं पे प्रोफेसर्स हेल्प करते हैं review article के टॉपिक चूज़ करने के लिए, आप खुद से भी कर सकते हैं, हेल्प भी ले सकते हैं। टॉपिक जैसे ही चूज़ हो गया आपका, आपके टॉपिक के हिसाब से आप अपना रिसर्च स्टार्ट कर दीजिए। रिसर्च मतलब यहाँ पे थियोरेटिकल रिसर्च है, आप लोग डेटाज कलेक्ट करना, diagrams, datas and diagram, datas आप लोग कॉपी कर सकते हो from the original sources, but diagrams वगैरह जो होगा वो आप लोग खुद से बनाइए, ठीक है, वो कॉपी मत कीजिए। बाकी जो रिटन लैंग्वेज है उसको भी आप लोग डायरेक्टली कॉपी पेस्ट ना करके थोड़ा सा अपने लैंग्वेज में पब्लिश कर सकते हो। आ, अपने जो प्रोफेसर्स है, टीचर्स है, उनको दिखाइए, जो भी मिस्टेक्स होंगे वो देखेंगे पहले, ठीक है, क्योंकि एक प्रूफ रीडिंग के लिए जाते हैं पहले, तो जो भी मिस्टेक्स होगा आपको वो पहले देखना होगा। बहुत बार प्रूफ रीडिंग होता है, एक बार नहीं, दो तीन चार बार हो सकता है, क्योंकि वो लाइफ टाइम के लिए आपके नाम पे पब्लिश होगा, तो वहाँ पे कोई मिस्टेक होगा तो वो प्रॉब्लमेटिक है बहुत। Then आपको एक जर्नल ढूंढना पड़ेगा, मतलब जिस भी जर्नल से आप लोग पब्लिश करना चाहते हो, रिस्पेक्टिव होना चाहिए आपके जो भी टॉपिक है उससे। फिर वहाँ से आप लोग अप्लाई करोगे। यहाँ पे प्रोफेसर्स हेल्प कर सकते हैं आपको, आप उनसे हेल्प ले सकते हैं, या फिर खुद से अगर कर रहे हैं तो आप लोग डायरेक्टली वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। बहुत सारे वेबसाइट्स हैं, इसके वीडियो के नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, टेलीग्राम चैनल पे जाइए, वहाँ पे मेरा एक पी डी एफ दिया है, मैंने एक पी डी एफ वहाँ पे सेंड किया हुआ है जहाँ पे बेस्ट जो जर्नल्स है Pharmacist स्टूडेंट्स के लिए इंटरनेशनल एंड नेशनल्स, वो वहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, लिंक्स ऑलरेडी। तो उनमें से आप लोग किसी में भी पब्लिश कर सकते हो, वेरी वेल नोन जर्नल्स हैं वो, ठीक है। एंड कहीं कहीं पे फ्री भी है, कहीं कहीं पे एक चार्ज लेते हैं वो लोग, और कहीं कहीं पे फ्री भी है। तो अप्लाई करना होता है, then आपको ईमेल करना होता है with the money receipt and your whatever your journal. Then वो प्रूफ रीडिंग के लिए जाएंगे, पब्लिश होंगे within seven to fourteen days लगता है मिनिमम। जर्नल हो आप पब्लिश हो जाएंगे, फिर आपको कॉपीराइट फॉर्म दिया जाएगा, उसको आपको रख देना अपने पास, फिल करके उनको वापस करना है, तो आपके नाम पे वो कॉपीराइट भी हो गया एंड जर्नल भी आप पब्लिश हो गया। फिर आप गूगल पे सर्च करोगे तो डायरेक्टली आपका नाम के हिसाब से जर्नल आ जाएगा। That is all about this video, पूरा ओवरव्यू मैंने यहाँ पे दे दिया। Thank you so much for watching. Next जो वीडियोस होगा वो रिसर्च आर्टिकल क्या है उसके ऊपर एक होगा, एंड review article कैसे कर, करेंगे हम लोग, एक प्रैक्टिकल मैं दिखाऊंगा आपको कैसे चूज़ करना है, कैसे क्या करना है, एंड रिसर्च के लिए दिखाऊंगा। तो अगर आप इन वीडियोज़ के लिए इंटरेस्टेड हो तो उस वीडियो को लाइक कर दो इस वीडियो को, एंड कमेंट करो थोड़ा सा कि अच्छा लगा वीडियो एंड आगे भी देखना चाहेंगे ऐसे videos. Thank you so much, thank you.